नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं हूँ आपकी हिंदी की अध्यापिका और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का आईसीटी वर्चुअल क्लासरूम में। और आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं पढ़ने के लिए क्लास टेंथ की हिंदी। क्लास टेंथ की हिंदी में हमने अपने थ्री चैप्टर्स यानी कि तीन पाठ जो हैं हमारी क्षितिज पाठ्यपुस्तिका भाग दो के कंप्लीट कर लिए हैं। तीनों चैप्टर बहुत अच्छे से हमने यहाँ पर समझे, बहुत अच्छे से तीनों का भावार्थ हमने यहाँ पर पढ़ा और साथ ही तीनों पाठ के प्रश्नोत्तर हमारे हो चुके हैं। और मैं आशा करती हूँ कि आप सभी ने इन तीनों चैप्टर्स को अपनी कॉपी में नोट डाउन भी कर लिया होगा। तो तीन चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, चौथे चैप्टर को आज हम शुरू करने वाले हैं। ये है जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखी गई कविता आत्मकथ्य। तो आत्मकथ्य हमारी जो ये कविता है, जैसे कि जयशंकर प्रसाद जी द्वारा लिखी गई है, आत्मकथ्य यानी कि अपने बारे में, अपने बारे में बताना। तो जयशंकर प्रसाद जी ने यहाँ पर अपने जीवन के जो जीवन के में जो उनके अभाव थे या जीवन का जो उनका एक पक्ष था, उसको यहाँ पर बहुत ही मार्मिक तरीके से प्रस्तुत किया है, बहुत ही सुंदर तरीके से उन्होंने प्रस्तुत किया है। जब आप इस कविता को पढ़ेंगे तो बहुत ही ज्यादा आपको पसंद आने वाली है ये कविता और बहुत सारी चीजें सिखाने वाली है और साथ ही परीक्षाओं की दृष्टि से भी बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट है आपकी ये कविता आत्मकथ्य। तो दो चीजें सबसे पहले याद रखेंगे कि कविता का नाम और कवि का नाम। जब भी आप बोर्ड परीक्षाओं में बैठते हैं, आप यहाँ पर आपका भावार्थ लिखने को आता है तो उसमें प्रश्न आता है कि कवि और कविता का नाम। तो पाठ है चार, कवि का नाम है जयशंकर प्रसाद जी और कविता का नाम है आत्मकथ्य। तो हम चलते हैं स्मार्ट बोर्ड की तरफ, शुरू करते हैं अपने आज का सेशन। सभी बच्चे ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। कविता को शुरू करने से पहले हम जयशंकर प्रसाद जी के जीवन परिचय को पढ़ेंगे और आप लोग भी इस जीवन परिचय को अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे। जरूर इसको अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे, क्योंकि आप जैसे कि मैंने कहा कि कविता और कवि के बारे में आपको पता होना चाहिए, आपको क्लियर होना चाहिए। जयशंकर प्रसाद जी का जन्म अठारह सौ नवासी में वाराणसी में हुआ था। अठारह सौ नवासी 1889 में वाराणसी में हुआ था। काशी के प्रसिद्ध क्वींस कॉलेज में वे पढ़ने गए, परंतु परिस्थितियाँ अनुकूल न होने के कारण आठवीं से आगे नहीं पढ़ पाए। तो पढ़ने के लिए तो वो बहुत बड़े कॉलेज में गए थे, काशी के क्वींस कॉलेज में गए थे, लेकिन परिस्थितियाँ जो थी, पारिवारिक जो आर्थिक परिस्थितियाँ थी, उनके कारण आठवीं से आगे नहीं पढ़ पाए और इसके बाद उन्होंने घर पर ही संस्कृत, हिंदी, फारसी का अध्ययन किया। छायावादी काव्य प्रवृत्ति के प्रमुख कवियों में से जय एक जयशंकर प्रसाद सन 1937 में निधन हो गया। छायावादी काव्य प्रवृत्ति के प्रमुख कवियों में जयशंकर प्रसाद का जी का से एक जयशंकर प्रसाद जी का निधन 1937 1937 में हो गया था। और इनकी जो कुछ प्रमुख काव्य कृतियाँ हैं, कुछ काव्य रचनाएँ हैं, वो यहाँ पर दी गई हैं। तो इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं चित्राधार, कानन सुमन, झरना, आँसू, लहर और कामायनी। आधुनिक हिंदी की श्रेष्ठतम काव्य कृति माने जाने वाली कामायनी पर उन्हें मंगला प्रसाद परि, परितोषिक दिया गया। वे कवि के साथ साथ एक सफल गद्यकार भी थे। तो जयशंकर प्रसाद जी केवल एक अच्छे कवि नहीं थे, ये एक सफल गद्यकार यानी कि कहानी लिखने वाले। इनके बहुत सारे नाटक, बहुत सारे कहानी संग्रह भी हैं जो कि यहाँ पर दिए गए हैं। अज्ञात शत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी उनके नाटक हैं। कंकाल, तितली और ईरावती, कंकाल, तितली और ईरावती इनके उपन्यास हैं। आकाशदीप, आंधी, इंद्रजाल इनके कहानी संग्रह हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमने जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय यहाँ पर पढ़ लिया है। ये केवल हमने मोटे तौर पर जो जरूरी चीजें थी कि उनकी शिक्षा कहाँ पर हुई, उनका जन्म कहाँ पर हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई, उनकी प्रमुख कीर्तियाँ क्या हैं, कृतियाँ क्या हैं, वो हमने यहाँ पर पढ़ा। बाकी का जो जीवन परिचय है आपकी पाठ्य पुस्तिका में दिया गया है, आप उसको पढ़ सकते हैं, उसको घर, घर पर रिवाइज कर सकते हैं।
तो जैसे कि यहाँ पर जयशंकर प्रसाद जी द्वारा दी गई कविता है आत्मकथ्य। तो जो ये आत्मकथ्य कविता है, ये हंस पत्रिका, जो हंस एक पत्रिका थी, का आत्मकथ्य विशेषांक में दी गई थी, उसमें प्रकाशित हुई थी ये। और ये यहाँ पर आत्मकथ्य शैली में लिखी गई थी और इसमें जीवन का जो यथार्थ था, जीवन का जो यथार्थ था उसका मार्मिक, उसकी मार्मिक अभिव्यक्ति की गई थी। यहाँ पर जयशंकर प्रसाद जी ने बहुत सारे अलग अलग नए नए बिंबों का प्रयोग किया है, सुंदर नवीन बिंबों का प्रयोग किया है और इन्हीं बिंबों के सहारे एक सामान्य व्यक्ति के जीवन की कथा को उन्होंने इस आत्मकथ्य में दर्शाया है। और यहाँ पर इसमें बहुत सारी चीजें उन्होंने ऐसी बताई है कि कई बार क्या होता है कि जैसे महान और रोचक मानकर, कविता को महान और रोचक मानकर लोग वाह वाह करेंगे और कुल मिलाकर ये एक तरफ कवि द्वारा यथार्थ को स्वीकार करना है और दूसरी तरफ दूसरी तरफ एक महान कवि की, दूसरी तरफ एक महान कवि की विनम्रता भी यहाँ पर है। तो ये पूरी आत्मकथा जो यहाँ पर दी गई है, ये आत्मकथ्य, इसको हम पढ़ते हैं, इसके भावार्थ को समझते हैं। तो अब आप ध्यानपूर्वक समझेंगे, एक एक पंक्ति को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, साथ के साथ आप भी पढ़ेंगे, कविता को आप भी साथ के साथ पढ़ेंगे। मधुप गुनगुना कर कह जाता, कौन कहानी यह अपनी, मुरझाकर गिर रही पत्तियाँ देखो कितनी आज घनी। मधुप गुनगुना कर कह जाता कोई कह, कौन कहानी अपनी, मुरझा मुरझाकर गिर रही पत्तियाँ देखो आज घनी। तो यहाँ पर आत्मकथा लेखन के विषय में यहाँ पर अपनी जो मन की भावनाएँ हैं उसको व्यक्त किया है और उन्होंने कहा कि इसकी कोई लिखने की, आत्मकथा लिखने की कोई इतनी ज्यादा उन्हें जरूरत नहीं थी। आत्मकथा लिखने की उन्हें बहुत ज्यादा जरूरत नहीं थी, क्योंकि वो कहते हैं कि मेरे जो, मेरा जो जीवन है वो बहुत ही उसमें दुर्बलताएँ हैं और ऐसे में मैं क्या उसमें आत्मकथा लिखूं। तो यहाँ पर वो लिखते हुए कहते हैं, मधुप गुनगुना कर कह जाता है कौन कहानी यह अपनी, मुरझाकर गिर रही पत्तियाँ देखो आज कितनी, देखो कितनी आज घनी। इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास, यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास।
तब भी कहते हैं, तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे, देखोगे यह गागर रीति। तो यहाँ पर कवि कहते हैं कि मधुप गुनगुना कर कह जाता कौन कहानी। कवि कहते हैं मधुप, मधुप अर्थात भंवरे, मधुप अर्थात भंवरे, गुनगुनाकर गुंजन करते हुए डालों से कह जाता है कोई कहानी। कैसी कहानी? कि उसमें से मुरझाकर गिरती पत्तियाँ जीवन की एक करुण कहानी को सुना रहे हैं। मुरझाकर गिर रही पत्तियाँ देखो आज कितनी घनी। ये कहानी कौन सुना रहा है? मधुप यानी कि भंवरा सुना रहा है। जब वो जाता है बगीचे में, वो देखता है कि आज कितनी सारी जो पत्तियाँ हैं वो जीवन की करुणा, गिरती हुई जो पत्तियाँ हैं वो जीवन की करुणा यहाँ पर दर्शा रही हैं। अर्थात उनके उनके भी जीवन में अपनी व्यथाओं की कथा है और इस गंभीर अनंत नीलिमा में असंख्य जीवन इतिहास। इस जो गंभीर अनंत नीलिमा, गंभीर अर्थात जो ये बहुत ही शांत आकाश है, नीला आकाश, अनंत नीलिमा, अनंत अर्थात जिसका कोई अंत नहीं है, जिसका कोई छोर नहीं है, इतना बड़ा ये नीला आकाश, इसके तले असंख्य जीवन इतिहास, नित्य प्रति रोज नए नए जीवन के इतिहास लिखे जा रहे हैं। रोज नया इतिहास बनता है हर एक जीवन का। तो क्या कहते हैं, यह लो करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास। और इनकी आत्मकथाएँ लिखी जा रही है, रो, जो रोज नया इतिहास लिखा जा रहा है, और इन्हें लिखने वाले ये रोज अपने आप को ही व्यंग और उपहास का पात्र बनाते हैं। तब यह लोग करते ही रहते हैं अपना व्यंग मलिन उपहास, यानी कि जो ये रोज नई आत्मकथा लिखते हैं, रोज ये नया जो इतिहास लिखा जाता है, ये लोग अपने आप को ही किसी उपहास का पात्र बनाते हैं, अपने आप को ही व्यंग का पात्र बनाते हैं। और आगे कब तब कवि पूछते हैं, तब भी कहते हो, अब फिर कवि हमसे पूछते हैं, तब भी कहते हो कह डालूं दुर्बलता अपनी बीती, तुम सुनकर सुख पाओगे, देखोगे यह गागर रीति। अब कवि अपने मित्रों से पूछते हैं, जो उनसे कहते हैं ना कि आप अपनी आत्मकथा क्यों नहीं लिखते, आप अपनी आत्मकथा क्यों नहीं लिखते, आप अपनी आत्मकथा क्यों नहीं लिखते। तो कवि कहते हैं, जब ये सारी चीजें तुम देख रहे हो कि इस गंभीर नीले आकाश के नीचे हर बार एक आत्मकथा, हर रोज नई नया जीवन का इतिहास लिखा जाता है और उसके बाद वो लोग खुद का मजाक बनाते हैं, यानी कि पढ़ने वाले क्या करते हैं, उनके मजे लेते हैं, उसका आनंद उठाते हैं, उसकी कमियां गिनते हैं और खुश होते हैं। तो ऐसे में तुम मुझसे अभी भी कह रहे हो कि मैं भी लिख डालूं अपने जीवन की दुर्बलताओं को, अपनी दुर्बलताओं से युक्त अपनी आत्म आत्मकथा को लिखूं। इस खाली गगरी तुम सुनकर सुख पाओगे, देखोगे यह गागर रीति। इस खाली गगरी को देखकर, इस खाली गागर को देखकर, यानी कि खाली गागर अर्थात मेरी महत्वहीन आत्मकथा को पढ़कर तुम्हें क्या सुख मिलेगा, तुम क्या सीखना चाहते हो उससे? कुछ नहीं किया है मैंने अपने जीवन में इतना बड़ा, कुछ नहीं, बहुत बड़ा काम नहीं मैंने किया है, बहुत बड़ा आदमी मैं नहीं हूँ, बहुत अच्छा इंसान मैं नहीं हूँ, तो क्या करोगे तुम मेरी ऐसी दुर्बल आत्मकथा को पढ़ के? तुम्हें क्या सुख मिलेगा उस आत्मकथा को पढ़कर? आगे कहते हैं, किंतु कहीं ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपनी भरने वाले। ये संसार के बारे में यहाँ पर बताया है कवि ने। आज का संसार जो है कैसा है? स्वार्थी है। सब लोग अच्छा भला सिर्फ अपना ही सोचते हैं। जहां अच्छा हो रहा है, जहां मेरा अच्छा हो रहा है, जहां मेरा फायदा हो रहा है, मैं उसी काम को करूंगा, भले ही किसी का नुकसान क्यों ना हो जाए, लेकिन मेरा फायदा होना चाहिए। सब अपने फायदे के लिए सोचते हैं, सब अपने स्वार्थ के लिए सोचते हैं। तो अब लेखक कह रहे हैं कि तुम मुझसे कह तो रहे हो, जब तुम देख रहे हो संसार में कि यहाँ पर सभी अपनी व्यथाओं की सभी की अपनी व्यथाओं की कथा है, और इतने गंभीर नीले आकाश के नीचे रोज नए जीवन का इतिहास लिखा जाता है और फिर सब मिलकर उसका मजाक बनाते हैं। ऐसे में तुम मुझसे कह रहे हो कि तुम अपनी आत्मकथा लिखो, क्या मिलेगा तुम्हें ऐसी खाली खाली गगरी महत्वहीन आत्मकथा को पढ़कर तुम्हें क्या मिलेगा? तो किंतु तो अब अंदाजा लगा रहे हैं यहाँ पर कवि अपने मित्र से कह रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो किंतु ऐसा ना हो कि तुम ही खाली करने वाले अपने को समझो, मेरा रस ले अपनी भरने वाले। तो वो अपने मित्रों से कहते हैं कि कहीं ऐसा ना हो मेरे रस से शून्य, यानी कि मेरा, मेरी आत्मकथा में कोई रस नहीं है, कोई आनंद नहीं है, कोई महत्व नहीं है, तो कहीं ऐसा ना हो कि जब तुम मेरी आत्मकथा को पढ़ो, मेरी आत्मकथा को तुम पढ़ो तो तुम अपने आप को ही ऐसा ना समझने लगो कि तुम ही हो इसको खाली करने वाले, यानी कि तुम ही अपने आप को अपराधी ना समझने लगो, अपने को समझो मेरा रस ले अपनी भरने वाले। तुम्हें ऐसा ना लगे कि तुमने ही मेरे जीवन से रस चुराकर अपनी गगरी को भरा हुआ है। यानी कि क्या होता है कि हम अपने फायदे के लिए सब लोगों को, सब लोगों का काम भी करते हैं, हेल्प भी करते हैं, तो कहीं ना कहीं जब तुम मेरी आत्मकथा को पढ़ोगे तो कहीं तुम्हें भी, तुम भी अपने आप को अपराधी ना समझने लगो कि मेरे जीवन का रस लेकर, मेरे जीवन की खुशियां लेकर तुमने अपनी गगरी भरी है, अपना, अपने जीवन में अपना सुख तुमने लिया है। यह विडंबना, अब यहाँ पर कह रहे हैं कि ये विडंबना है, यह विडंबना अरी सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवंचना औरों को दिखलाऊं मैं। यह विडंबना अरी सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, भूले अपनी या प्रवंचना औरों को दिखलाऊं मैं। तो अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि ये विडंबना है, अब मैं असमंजस में हूँ, विडंबना में हूँ कि अपनी भूलों और ठगे जाने के विषय में अरी सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, यानी कि मैं सरलता से अपनी अपनी भूलों के विषय में, क्योंकि जब मैं आत्मकथा लिखूंगा तो मैं आत्मकथा में वो सारी चीजें लिखूंगा जो मेरे जीवन में अच्छा और बुरा घटित हुआ है। आत्मकथा लिखूंगा तो सब कुछ उसमें लिखूंगा। तो कहीं मैं अरी सरलते तेरी हंसी उड़ाऊं मैं, कहीं अपनी ही स, मैं इतने आसानी से, ये मेरे अंदर ये विडंबना आ गई है कि मैं सरलता से अपनी हंसी नहीं उड़ाना चाहता, भूले अपनी या प्रवंचना औरों को दिखलाऊं मैं। मैं इतनी आसानी से लोगों को अपना मजाक नहीं बनाने देना चाहता। अपनी जो भूलें हैं, जो भूल मैंने अपने जीवन में की है, या जो प्रवंचना, जो ठगी मेरे साथ हुई है, जो प्रपंच मेरे साथ हुए हैं, उनको कैसे मैं लोगों को दिखलाऊं, कैसे मैं लोगों को बताऊं। आगे कहते हैं, उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की। आगे कहते हैं, अरे खिलखिला कर हँसते होने वाली उन बातों की। अब अपने जीवन में अपनी प्रिय के साथ बिताए हुए कुछ मधुर क्षणों के बारे में बात कर रहे हैं। कहते हैं कि मैं कैसे कैसे अपनी वो जीवन की एक जो उज्जवल गाथा है, आप बार बार फोर्स कर रहे हो, मेरे जीवन में तो इतनी सारी चीजें हैं, कहीं अच्छाई है, कहीं बुराई है, कहीं हँसी है, कहीं खुशी है, कहीं मेरे जो जो मेरे अपने अपने प्रिय के संग बिताए गए जो मेरे पल हैं, वो सब कैसे मैं आपको सुनाऊं, उज्जवल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की। जो चांदनी रात में मैंने अपनी प्रिय प्रिय के साथ जो जीवन के कुछ मधुर क्षण बिताए हैं, तो मैं उन क्षणों की कहानी कैसे तुम्हें सुना दूँ, अरे खिलखिलाकर हँसते होने वाली उन बातों की। और क्योंकि जो खिलखिलाकर हंसती हुई की गई कुछ बातें थी, और वो मैं तुम्हें कैसे बता दूँ, कैसे बता दूँ अपने एक असफल प्रेम की गाथा, एक असफल प्रेम की गाथा जिसमें कुछ समय ही मैंने सुख के क्षण व्यतीत किए थे, तो कैसे मैं उन्हें तुम्हें सुना दूँ। मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया। आगे की कविता में कहते हैं कि मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया, आलिंगन में आते आते मुँह सिखिया कर जो भाग गया। बहुत ही प्यारी पंक्तियाँ यहाँ पर कहते हैं, मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया। तो यहाँ पर अब कहते हैं कि जो मेरे जीवन की उज्जवल गाथा है, जो मेरे जीवन की मधुर चांदनी रातें हैं, और जो कुछ खिलखिलाकर जो हँसते हुए होने वाली जो बातें हैं, उनकी गाथा मैं तुम्हें कैसे सुनाऊं। जो कुछ यहाँ पर जो भूली हुई कुछ जो स्मृतियाँ हैं, उन्हें जगाकर, जो थोड़ा बहुत मेरे जीवन में जो सुख था, उस उस भूली हुई स्मृति को जगाकर मैं कैसे अपने मन को व्यथित नहीं करना चाहता, मैं कैसे अपने मन को व्यथित करूँ, तो कैसे मैं तुम्हारे सामने अपने जीवन की वो बातें कर दूँ। और मिला कहाँ मुझे वो सुख जिसका मैं स्वप्न देखकर जाग गया। तो कवि कहते हैं कि मैंने जीवन में जो भी सुख के सपने देखे थे, हर कोई देखता है, इंसान अपने जीवन में दुखी होने के बारे में कोई नहीं सोचता, सब सुखी होने के लिए ही मेहनत करते हैं, सब सुखी रहने के लिए ही मेहनत करते हैं, तो सब सुखी रहने के लिए ही सपने देखते हैं। तो कवि कहते हैं, मिला कहाँ वह सुख जिसका मैं स्वप्न देख कर जाग गया। यानी कि जो मेरे जीवन में सुख के सपने मैंने देखे थे, वो सुख के सपने मेरे कभी पूरे नहीं हुए। आलिंगन में आते आते मुँह सिखा कर जो भाग गया। यानी कि जो जो सुख था, जो सुख था, आलिंगन अर्थात बाहों में भरना, आलिंगन करना, गले से लगाना, तो ऐसा सुख मेरी बाहों में आते आते, मुझे गले लगाते लगाते मुँह सिखिया कर, अर्थात मुँह मुँह को छुपा कर, मुझे तरसा कर मेरे जीवन से भाग गया, मेरे जीवन से वापस चला गया। यानी कि जिसके, जिस सुख के मैंने सपने देखे थे, जिस सुख के लिए मैं बाहें फैलाए हुए खड़ा था, वो सुख मेरे आलिंगन में आते आते, वो सुख मुझे गले लगाते लगाते मुँह सिखियाकर, यानी कि मुझसे मुँह छुपाकर, बिल्कुल साइड से चुपचाप मेरे निकल गया। जिसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में अनुरागिनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में। तो आगे की पंक्तियों में कहते हैं कि यहाँ पर जो पंक्तियाँ हैं इसमें कवि कहना चाहते हैं कि मैं अपने प्रिय को पाने का जो सपना था, मेरे प्रिय को, मेरे प्रियतम को पाने का जो सपना था, वो अधूरा रह गया। यानी कि जो मेरे जीवन में एक ही सुख था, मेरे जीवन का एक ही सुख था, वो था मेरा, वो था मेरा प्रिय, और उसका ही सुख मुझे नहीं मिल पाया। तो मैं अपने प्रिय का जो सुख था उसका सपना मेरा अधूरा रह गया। और अब मैं एक इस तरह का व्यक्ति हूँ जिसके अरुण कपोलों की सुंदर मतवाली छाया में अनुरागिनी उषा लेती निज सुहाग मधुमाया में। तो यहाँ पर क्या कहते हैं, देखिए, जो मेरी प्रिया है, प्रिया है जिसके अरुण कपोलों की, जो मेरी प्रिया है उसके जो अरुण कपोल अर्थात जो गुलाबी गुलाबी जो उसके गाल है, यानी कि उसके गालों पर इतनी लालिमा छाई हुई है, इतनी सुंदरता भरी हुई है कि उसके अरुण कपोलों की मतवाली सुंदर छाया में, मतवाली यानी कि बहुत प्यारी सुंदर प्रेममयी जो उसकी छाया है, अनुरागिनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में। और प्रेममय जब आ, मस्ती भरी मेरी जो आ, प्रिया थी, जो मेरी प्रियतमा थी, उसके गालों पर लालिमा छाई हुई रहती थी और इतनी सुंदर मतवाली सुंदर छाया थी उसकी, बहुत ही सुंदर उसका फेस था, बहुत ही सुंदर वो थी और अनुरागिनी उषा लेती थी निज सुहाग मधुमाया में। तो रोज सुबह सुबह के समय पे अनुरागिनी उषा, सुबह के समय में प्रेममयी उषा में जो प्रेम से भरी हुई सुबह होती थी, वो अपनी मांग में सुहाग का, सौभाग्य का सिंदूर भरने के लिए उससे लालिमा लिया करती थी। यानी कि जो सुनहरी जो सुबह की धूप की जो किरणें आती है, वो उससे लालिमा लिया करती थी। इतनी सुंदरता थी उनके चेहरे पर। आगे कहते हैं, उसकी स्मृति पथेय बनी है थके पथिक की पंथा की। उसकी स्मृति पथेय बनी है थके पथिक की पंथा की। सीवन को उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की। तो अब यहाँ पर कवि कहते हैं, उसकी स्मृति पथेय बनी है थके पथिक की पंथा की। उसकी जो यादें हैं, मेरी प्रिय की यादें जो हैं, क्योंकि आज मैं किस तरह का हूँ, थके पथिक, आज मैं एक थके हुए यात्री के समान हूँ। मेरे जीवन का जो एक पड़ाव है वो निकल चुका है और अब मैं जीवन में काफी थक चुका हूँ। मैं एक थके हुए यात्री के समान हूँ, लेकिन जो मेरी प्रिय की स्मृतियां हैं, मेरे प्रिय की जो यादें हैं, मेरी प्रियतमा की जो यादें हैं, मेरी उस जीवन यात्रा में उसकी स्मृति पथेय बनी है थके पथिक की पंथा की। पंथा अर्थात जीवन यात्रा में पथ के भोजन के समान है, पथेय के समान है, यानी कि मेरे सहायक के समान है। तो आगे कहते हैं, सीवन को उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की। उन्हीं के यहाँ पर लेखक का कहना है कि आज मैं उन्हीं के सहारे, उनकी यादों के सहारे ही अपने जीवन को काट रहा हूँ, अपने जीवन को बिताने के लिए साहस जुटा रहा हूँ। मैं नहीं चाहता, मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि सीवन को उधेड़ देखोगे, यानी कि जो मेरी यादों की गुदड़ी है, ये यादों का कि सीवन जो मेरी है, यादों का जो मैंने एक कंबल बनाया हुआ है, यादों की जो मैंने एक गुदड़ी बनाई हुई है, उसे उधेड़ कर, जिससे लिपट कर मैं दिन रात सोता हूँ, दिन रात जिससे लिपटा हुआ मैं रहता हूँ, तो ऐसी गुदड़ी को तुम क्यों उधेड़ना चाहते हो? तुम क्यों उधेड़ कर देखोगे मेरी इस हृदय में जो कंथा, यानी कि जो कथा है, मेरी जो कथा है, मेरी जो आत्मकथा है, उसको पढ़कर तुम मेरी उन यादों को क्यों उकेरना चाहते हो? क्यों मेरी उन यादों को ताजा करना चाहते हो? छोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएँ आज कह दूँ? छोटे से जीवन की कैसे बड़ा, बड़ी कथाएँ आज कह दूँ? क्या यह अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ? अब यहाँ पर कवि कहते हैं कि जो अपने जीवन की, छोटे से जीवन की, जीवन मेरा छोटा सा है, ऐसे छोटे से जीवन की बड़ी बड़ी कथाएँ, यानी कि उनका कहना है कि जो उनका जीवन है वो एक साधारण मनुष्य का जीवन है, बिल्कुल साधारण मनुष्य का जीवन है, सीधे साधे व्यक्ति का जीवन है। और इस सीधे साधे जीवन की, छोटे से जीवन की जो बड़ी कथाएँ हैं, बड़ी कथाएँ अर्थात जो मेरे जीवन की, मेरे लिए जो बहुत बड़ी बड़ी बातें हैं, उनको और भी बढ़ा चढ़ा कर लिखना ये मेरे लिए संभव नहीं है। कैसे बड़ी कथाएँ आज कह दूँ, जीवन मेरा छोटा सा है, उसकी जो कहानियाँ हैं उसको, उनको मैं बढ़ा चढ़ा कर कैसे लिख दूँ, कैसे मैं उनमें और ज्यादा बातें बना दूँ। क्या यह अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ। कवि कहते हैं कि इस पाखंड के बजाय, ये पाखंड करने के बजाय, ये ढोंग करने के बजाय कि मेरे साधारण से जीवन को मैं बढ़ा चढ़ा कर लिखूं, इससे तो अच्छा है कि औरों की सुनता मैं मौन रहूँ, मैं दूसरों की यश गाथाएँ सुनता रहूँ, ये कहीं ज्यादा अच्छा है अपने आप को बढ़ा चढ़ा कर लिखना। आगे कहते हैं, सुनकर क्या तुम करोगे भला मेरी आत्मकथा, अभी समय नहीं है, थकी है सोई है मेरी मौन व्यथा। बहुत ही प्यारी पंक्तियाँ कि सुनकर क्या करोगे भला तुम मेरी भोली आत्मकथा, अभी समय नहीं है, थकी सोई है मेरी मौन व्यथा। तो अपने मित्रों से कहते हैं कि तुम मेरी भोली भाली, निष्कपट, दुर्बल हृदय और जो हमेशा छला जाता रहा हो, ऐसे व्यक्ति की तुम आत्मकथा को सुनकर क्या करोगे? मेरी एक इस भोली भाली आत्मकथा को सुनकर तुम क्या करोगे? क्योंकि अभी समय नहीं है, मैं नहीं चाहता कि मैं आत्मकथा को लिखकर, अभी जो मेरी आत्मकथा है वो बहुत ज्यादा थक चुकी है, इस जीवन से बहुत ज्यादा थक चुकी है, मैं अभी लिखकर उस जीवन के उस कटु सत्य को व्यतीत करने वाली स्मृतियों को फिर से नहीं जगाना चाहता। वो अभी सोई है, मौन है, तो मैं उनको अभी फिर से नहीं जगाना चाहता।
तो बच्चों, इस तरह से हमने यहाँ पर आत्मकथ्य जो हमारी कविता है इसको पढ़ लिया है, भावार्थ भी समझ लिया है। इसका जो नेक्स्ट हमारा सेशन होने वाला है आज का नेक्स्ट सेशन भी हम हिंदी का ही लेंगे। तो नेक्स्ट सेशन में हम इस भावार्थ को एक बार फिर से पढ़ेंगे, लिखकर पढ़ेंगे और साथ ही साथ कठिन शब्द और पाठ से जुड़े हुए प्रश्नोत्तर हम करेंगे। तो आज का सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।